तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं बताने वाला हूँ क्रिकेट से जुड़ी दिन भर की दस बड़ी खबरें। तो बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दिन भर की पहली बड़ी खबर यह है कि कल खेले गए पहले वनडे में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पाँच विकेट से हरा दिया है। मोहम्मद शमी ने शानदार गेंदबाजी करते हुए पाँच विकेट लिए। shubhmangill ने चौहत्तर रन बनाए। ruturajgaikwad ने इकहत्तर रन बनाए। कप्तान klrahul ने नोट आउट अंठावन रन बनाए। वहीं suryakumaryadav ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए पचास रन बनाए। दूसरी बड़ी खबर यह है कि ऑस्ट्रेलिया को हराने के बाद भारतीय टीम वनडे में नंबर वन टीम बन चुकी है। तीसरी बड़ी खबर यह है कि गौतम gambhir की kkr टीम में वापसी हो सकती है बतौर कोचिंग स्टाफ। चौथी बड़ी खबर यह है कि वनिंदु hasranga और महीश तीक्षणा पूरी तरह से fit हो चुके हैं और श्रीलंकन टीम में वापसी को तैयार हैं। पांचवी बड़ी खबर यह है कि कल पाकिस्तान की वर्ल्ड कप टीम की घोषणा हुई है और अभी आप हमारे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं पाकिस्तान का wordcup squad. छठी बड़ी खबर यह है कि अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 का शेड्यूल जारी हो चुका है और अभी आप हमारे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं शेड्यूल। सातवीं बड़ी खबर यह है कि एशियन गेम्स वुमेन क्रिकेट में सेमीफाइनल का कार्यक्रम तय हो चुका है। कल पहला सेमीफाइनल खेला जाएगा इंडिया और बांग्लादेश के बीच साढ़े छः बजे सुबह से और कल दूसरा सेमीफाइनल खेला जाएगा पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच सुबह साढ़े ग्यारह बजे से। आठवीं बड़ी खबर यह है कि वर्ल्ड कप 2023 के लिए प्राइज मनी की घोषणा हो चुकी है। जीतने वाली टीम को 33 करोड़ रुपए मिलेंगे, उपविजेता टीम को 16 करोड़ रुपए मिलेंगे, बाकी बची दो सेमीफाइनलिस्ट टीम को 6 करोड़ रुपए मिलेंगे और ग्रुप स्टेज की टीम को बिरासी लाख रुपए मिलेंगे। नौवीं बड़ी खबर यह है कि वर्ल्ड कप 2023 के लिए नीदरलैंड ने अपनी जर्सी लॉन्च कर दी है। दसवीं बड़ी खबर यह है कि ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस ने कंफर्म कर दिया कि मिचेल स्टार्क और ग्लेन मैक्सवेल दूसरे वनडे में भी नहीं खेलेंगे।